कि अलो गाइस कैसे हो आप सभी आसा करता हूँ इंतम परफेक्ट होंगे और जो आपकी त्यारी है ने मेंस के लिए वह इंतम बिंदा चल रही होगी गाइस बट उससे पहले मैं टार्गेट कर रहा हूं आपके अगर आपका टार्गेट है 2022 में अगर आपको बैंकर बनना है तो आपका जो टॉपिक है ना क्या है पजल और सिटिंग आरिजमेंट क्योंकि यह रीजनिंग का यह वो टॉपिक है जो आपका 70 to 80 % गया करता स्लेबस को कवर करता है कौशा करता हूँ वो पजल होता है और सिटिंग अरिजमेंट ही यह वो टॉपिक है जो आपका 70 to 80 % स्लेबस किसी भी बैंक का एक्जाम में रिजनिका स्लेबस होता है इसको यह कवर अब करता है तो देखु काईस मैं 1000 पर जरीज स्टार्ट करिए ठीक है आज इसका कौन सा दिन है यह तीसा दिन हुआ गाई तो इस में क्या करूंगा अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप क्या करिए इस से जुड़िए और जो भी पजल और स्टेगे ट्रिक्स होती है क्या इसके स्टैप्स होते हैं वो सारे मैं आपको एक लैट में बैठे है इसमें आपको इसमें क्या होता है आपको दो से तीन परकार की इस परकार से आती है कभी 7% कभी 6% कभी 8% कभी 10% तो आज मैंने जो लिये वो 10% के लिए ठीक है A2 लेके J तक बैटे है ठीक है और ये हिंदी मीडियों के बंचों के लिए ठीक गाइस चलिए इसने क्या बोला हमारे पास कितने परसन है 10 पीपल है मैं अब देखो मैं इक रोव बना लेता हूँ ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ठीक है और सबका फेस क्या है नौट की तरफ है जब बात करेंगे हमारा फेस क्या हो नौट ठीक है एक चीज़ मैं इसको पहले बना जीता हूँ फिर आपको बताता हूँ जब नौट फेस हो तब क्या होता है और जब साथ फेस हो तो क्या होता है ठीक हो लोग जब आपका फेस क्या हो नौट की तरफ हो तो यह मेरा क्या होगा राइट एंड होगा ठीक है और यह मेरे क्या होता है लेफ्ट एंड होता है बट अगर बात करें हमारा साउथ फेस हो तो साउथ फेस करेंगे तो हमारा यह होगा राइट एंड ठीक है और यह मेरे क्या हो जाता है लेफ्ट एंड हो जाता है ठीक है तो यह बेसिक इंफॉर्म अब दब इन को करने के लिए मैं आपको पहले बचा चुका हूँ और अभी बतारों दुबारा कि आपको क्या करा जितनी भी information सबसे पहले उसको लिख लो ठीक है उसके बाद ऐसी information पकड़ो जो बागी जो information उससे रिलेट होते जाए ठीक है तो आपको यह हमें से ध्यान रखना है इसमें क्या एक होती definite information एक होती हमारी possibility बेस ठीक है जो definite होगी उसका value उसकी जगा फिक्स हो जाएगी बड़ जो possibilities आते है उसमें क्या होता number of positive जाना होगी तो आपको चेक करने पड़ती है ठीक है तो चलिए देखो उसने क्या बोला F is sitting fourth to the right end अब दो right end से उसकी position क्या fourth है तो यह मेरे पास क्या definite information है देखो right end मेरे यह है न तो यहां से एक दो ती चार्ट चौती position में क्यों आएगा मेरा यह आएगा मेरा F ठीक है जी आपको उसने क्या बोला कि one person sitting between F and H अब दो यहां से मेरी 8 9 10 सबका face क्या है आपका north की तरह ठीक है गाइस बिल्कुल basic से पढ़ा रहो और दिल से पढ़ा रहो गाइस तो जरूर क्लास को share करें और ज्यादे बच्चों को आसकर इस क्लास को आपको share करना हो पड़ा ठीक है गाइस चलिए अब दो एफ की position मुझे पता है क्या वह 4 है ठीक है यह right-hand से अब देखो उसने क्या बोलता है F और H के बीच में कितने person है आपके F और H के बीच में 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 पास person है एक ठीक है अब वो right में हो सबता है left में हो सबता है अब दो case first मेरा first हो जाएगा यह मेरा second case हो जाएगा त ठीक है चली है अब इसको यहां से में अठा जाएता हूँ ठीक है चली है अब आगए क्या मोला कि C is sitting forth from the left end of F के 4th left में एक दो तीन चार कुन सी पुझी जाएगी वह आपकी C के आएगी देखो F यह रहा first case देखो आप तो एक दो तीन चार यहां मेरे क्या जाएगा सी सेम सेकंड किस एक दो तीन चार यह हो जाएगा मेरा C चली आगे क्या मोला E and C are not sitting next to each other मतलब क्या है? E और सी आपके पास-पास नहीं हाएगा मतलब देखो E मेरा यहां पर नियांप अएगा ना और ना ही मेरा E यहां पर आएगा same second case देखो, E मेरा यहाँ पे भी नहीं आएगा, और E मेरा यहाँ पे भी नहीं आएगा, चलिए, इसको यहाँ से अटाएते हैं, चलिए, अब देखो, आगे क्या बोला, कि there are many people sitting, left of C, मतलब जितने left में बैटाएं किसके C के, उत्रे ही आपकी क्या होगे, right of A, मतलब जितने person आपके left में आएगे, किसके C के, उत्रे ही आपके right of किसके आएगे, आपके A, तो देखो, C के left में कितने first case देखो, एक, दो, तो right में किसके हो जाएगे, A के कितने person हो जाएगे, दो, सेम second case देखो, एक, दो, तो A के right में कितने हो जाएगे, आपके, दो, आणा, देखो, चलिए इसको यहां से हटा जे जो जो हमारी इंट पर चलो जाएगा इसको यहां से रेज करता है ठीक है चलिए आगर क्या बोला बी अब दो को यह हूँ किसके लिए आपका यह बी के लिए हूँ ड़स नॉट नियर टू एच मनलब एच का पर अपका बी तो देखो बी मेरा यहां पर नहीं आएगा और एच के पास बी मेरा यहां पर नहीं आएगा अच्छे लिए बट वागर बोला है इस सिटिंग सेकंड तू दू राइट आप ए मतलब एक के सेकंड राइट में क आजाएगा बट उसने पहले बोलता कि एक के नाइबर आपका बी नहीं होना चीए बट इसमें तो और बी आ रहा है तो मनलब मेरा से क्या हुआ यहां से एडें पता है कि मेरा आंसर क्या होगा मेरा सब्सक्राइब है चलिए अगर कि देर और थ्री पीपल सिटिंग बिट्मीन बी एंडी मतलब क्या है विए और डी के बीच में कितने पसटन आएगे मेरे तीन आएगा वह मेरा एक दो तीन यह मेरी किसके जगह हो जाएगी यह हो जाएगी चलिए यह होगी अगर क्या मुला कि जी इस टिंग लेफ्ट में कौन होगा मेरा वो गजी कंथ ऐसकता है वर अमचैनल पर फेसी मेरा जाएगा और उसके भी लेफ्ट पर गार जाये मेरा जी हो जाएगा अब फेसी का पड़ों से नहीं होना चीए थो उसकी जगार हो जाएगी जे कीज़ेगा देखो यह मेरे क्या होगा complete answer तो देखो गाइस एक चीज़ में आपको बता दू हमेशा अभी कर आप beginners हो ठीक है तो आप क्या focus करोगे अभी आप accuracy अगर आप आप दो से तीन में से त्यारी कर रहे हो तो हमेशा ध्यान कोना speed plus accuracy अगर आपकी होती है तब ही आपको क्या मिलती है success मिलती है यह मेरा funda है हर बार में class में बताता हूं अगर आप beginners हो तो अभी focus करिए accuracy पी speed focus मत करिए जब आप सारी puzzle को बनाना सीख जाएंगे तो दीरे दीरे आपकी speed किया हूँ है automatic आपकी बढ़ जाएगी तो हमेशा focus करिए अगर आप beginners के तौर पे हो तो आप focus करिए accuracy पे अगर देन श्पीड पे ठीक है तो चलिए आज की नेक्ट पर देखते हैं जो आपकी जो सिटी के रिजमेंट नहीं है यह square base अब देखो square base में चीज में बेड़ा दूआ कि कभी को बोले करने में बैठे ही चार परसंते और बोल देखा चार आपके adjustment है वो खजा आणके आउट साइड है और अच्छे में और जो इंडर वालों का है आपका ओट साइड था ऑफको बोलने का सबका पैस क्या है आपका इन साइड है था है। कभी वोऔर सबका फेस क्या है आपका आउट साइड है तो यह आप ध्यान बढ़िएगा इस पे किस-kis प्रकार की आपको पेसल देखने सबसे पहले काम कर रहा हूं कि टेबल को बनाना चलिए आंगा उसके बोला दावन हूं सब्सक्राइब करें उनका इंसाइड होगा ठीक है अब देखता हूं क्या क्या इंफर्मिशन को दे रखी है यहां में बोला है कि इस इमिडियेट नाइबर ऑफ बोथ ए एंड एच जो आपका इन वह ओठीक है मतलब क्या है कि एच मेरा यहां भी आसे और यहां भी एभास ठीक है चलिए अब आगा बोला इस सिटिंग विडिल और मिडल कल बेच़ाइगा अब जरूर नहीं आप यहां भी काई में ले सकते हूं, प्छाइं भी, आप मैं यह मेरा एक बार एक e के left पर भी आ सकता है e के right पर मेरा e आ सकता है तो यह बार दो possibility बढ़ी तो मैं दोनों आपको समझाता हूँ ठीक है? क्योंकि मैं बिल्कुल 0-7 पढ़ा रहा हूँ भी आपको ठीक है? एक बार वापस मनाता हूँ और यह मेरा केस क्या हो जाएगा? second ठीक है जी अब देखो e मेरा क्या है middle में तो मतलब देखो e क्या हो जाएगा? एक बार e के left में आ जाएगा और h मेरा एक बार e के right में आ जाएगा बट मैं second case में देखो तो e के left में h ले लेता हूँ और यह मेरा राइट में जाए चलिए इसको यहां से अटा जेते हैं अब आगा किया मोला उसने कि ओली वन परसंट सिट बिट्विन ए एंडी मतलब ए और दी के बीच में कितने परसन आपकी एक परसन है तो देखो एक लेट में पॉसिबल है कि नहीं ना तो एक राइट में क एक इसमें क्या होगा डी मेरा यहां पर आजाए चलिए इसको यहां से रियेज कर देते हैं चलिए होगया है अब आगे देखो भाला है एक सिट सेकेंड टुद राइट अफ जी मतलब क्या जी के सेकंड राइट में कौन होगा मेरा फ होगा थीश इस नाट इमिडियेट न यहँए बालब G मेरा यहां पे नहीं आएगा ठीक है और एके पास अगर श्रो को यहां लेता हूं लेखाए। है है। बहुत है कि एक बंते हैं और जी के राइट होगा यह मेरा लेट होगा, तो आ जागा मेरा एक तो इसके बाद अगर आप देखो इहां लेता हो तो जी के second right में F और चाहिए तो पॉसिबल नहीं है ना तो मुझे पता चलेगी है कि जी मेरा देखो यहां पर लेड़ी सकते हैं इसे बना कर दिया तो जी मेरा क्या होगा यहां पर आ जाएगा और उसके second right मेरा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा मेरा F ठीक है चलिए तो यह आपको चेक करने होती है ठीक है चलिए इसको यहां से अठाज़े तें चलिए तो गाइस इसमें यही तरीका और कोई तरीका यह नमरों पॉसिबली आप चेक करिए ठीक है अगर आपको लगता है दो से तीर डाग्राम आप जरूर बनेए गाई ठीक है यह एक बार आपके सही हो गया आपके पांच मक्स आपके आपको मिल जानी चलिए उसके बाद क्या मोला बी इस नोट इमिडेट नाइबर ऑफ सी देखो इसने बोला है कि सी का पड़ोसी नहीं होना चाहिए आपका बी और सी फेस ऑपोजिट डारेक्शन टूदा जी अब देखो इन चीज बत आप चीज़ें का पड़ोसी घोगा तो मुझे पत्ता चलिए कि मेरा कई यहां से कैसल हो गया इसको यहां से आप इसको यहां से आटाए Колे लेंगा अंब देखो अब मुझे पता चलेगे कि या तो मेरा यहां पर आएगा या मेरा सी आएगा ठीक आगा प्रोट ची का मेरे क्या है आउट साइड होगा तो तो दोना इसका पतला इसका सेब नहीं होना चीह तो यह आपको ध्यान रखना है अगर आपका ये टॉपिक कम जो रहे है पजल और से प्रेस्ट तो आप क्या करिए हमारी जार पजल के सिरीज आ इस से जुड़ जाई है तो बिलते हैं नेक्ट क्लास में थैंक्यू गाइस